तो दोस्तों, जैसा हमने सोचा था बिल्कुल वैसा ही हुआ। Hindenburg ने एक बार फिर adani group को लपेटे में लिया है, लेकिन इस बार सिर्फ स्टूडेंट ही नहीं बल्कि स्कूल के प्रिंसिपल का भी नाम सामने आया है। दोस्तों, किसी स्कूल का अगर कोई स्टूडेंट शैतान हो तो कोई बड़ी बात नहीं होती, क्योंकि बच्चे अक्सर शैतान होते हैं। मगर बात जब ये आ जाए कि उस स्कूल का प्रिंसिपल भी शैतान है तो बात कुछ लगती है। ऐसा ही कुछ हुआ है sebi और अडानी के बीच। आज जो Hindenburg ने नई रिपोर्ट निकली है उसे सीधा निशाना madhabi Puri Buch और उनके पति पर साधे है। उनका डायरेक्ट कनेक्शन जो अदानी का फंड है फॉरेन में, उनसे है। इल्जाम यह है कि जो अडानी ने फॉरेन से अपने दो फंड बनाकर इंडियन stock market में पैसा लगाया था, उसी में ही madhabi Puri Buch और उनके हस्बैंड का भी पैसा लगा हुआ था 2015 से। 5 जून 2015 में IPE plus में पहला अकाउंट खोला गया था और ये इन्वेस्टमेंट सिंगापुर में की गई, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो पूरे डॉक्यूमेंट को। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यहाँ ये देखने वाली है कि सोर्स ऑन ए फंड और नेटवर्थ थोड़े डाउट वाले हैं, क्योंकि source on a fund salary है और नेटवर्थ $10 मिलियन है। अच्छा, मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज और दिखाता हूं इसी रिपोर्ट में से। 2015 से 2017 तक madhabi Puri Buch और उनके हस्बैंड dhawal Buch इस फंड में इन्वेस्टेड थे, लेकिन 2017 में जब madhabi Puri Buch को sebi ज्वाइन करना था तब उनके हस्बैंड dhawal Buch ये ईमेल करते हैं जिसमें लिखा होता है कि हम दोनों इस फंड में बराबर के हिस्सेदार तो है, पर आज के लिए ये सारा स्टेक dhawal Buch के नाम पर दिखा दिया जाए। मतलब dhawal Buch अकेले हिस्सेदार दिखा दिए जाए, जबकि थे ये दोनों। और ये फंड और कोई नहीं बल्कि IPE plus था, जिस पर एलिगेशन लगे थे कि गलत तरीके से adani group में पैसा लगाते हैं, उसमें इनकी हिस्सेदारी थी। मगर इस मेल के अनुसार वो चाहते थे कि वो बस dhawal Buch के नाम पर दिखाई जा सके, ताकि फ्यूचर में madhabi Puri Buch को कोई दिक्कत ना हो। और ये बात समझनी जरूरी है कि अब तक dhawal Buch का पैसा उस फंड में लगा हुआ था। और दूसरी मजे की बात यह कि जो दूसरा फंड था GDOF जो बरमूडा में था, उसके भी डॉक्यूमेंट मिले हैं जिसमें dhawal Buch का नाम तो है, साथ साथ madhabi Puri Buch की पर्सनल ईमेल ID भी है और इसमें $872,000 इन्वेस्टेड थे। तो दोस्तों, इस बार Hindenburg ने किसी कंपनी को टारगेट नहीं किया, बल्कि उन्होंने सीधा sebi पे इल्जाम लगाए हैं। अब देखना यह है कि sebi की चीफ प्रूफ के साथ इसका क्या जवाब देती है। लेकिन जो ट्रेडर्स इन्वेस्टर इस टाइम मार्केट में बैठे हैं उनके बीच panic हो चुका है, क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी हो गई है। इस रिपोर्ट में Hindenburg ने और भी बहुत सारे पॉइंट्स madhabi Puri Buch और उनके पति पर साधे हैं, जो कि आप पूरी रिपोर्ट डिस्क्रिप्शन के लिंक से जाकर पढ़ सकते हो। और मेरा इन्वेस्टर ट्रेडर्स से यही कहना है कि अभी कुछ भी प्लानिंग मत करना, कल सुबह मार्केट खुलने का वेट करना, और जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है वो चिंता ना करे, क्योंकि फ्यूचर में मार्केट को ग्रो ही करना है। अभी ये देखना है कि sebi इस पे क्या रिएक्ट करता है, इंडियन मीडिया क्या रिएक्ट करती है, क्योंकि एलिगेशन तो बहुत बड़े हैं और जवाब भी मिलना चाहिए।
हो सकता है कई ट्रेडर्स इस चीज़ का फ़ायदा उठाए और मार्केट डाउन जाने का वेट करें। वैसे आप लोग क्या सोच रहे हैं, प्लीज़ अपने कमेंट में बताएं। मैं जानना चाहता हूं कि बड़ी जनसंख्या क्या सोचती है इस बारे में। बाकी ऐसी ही अपडेट्स मैं आगे भी लाता रहूंगा, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। वीडियो काफ़ी रिसर्च करके बनाई है तो एक लाइक कर देना। जय हिंद।